संपत्ति का सुख पाने के लिए मां लक्ष्मी के किस स्वरूप की पूजा करनी चाहिए, कौन सा लक्ष्मी मंत्र प्रॉपर्टी का सुख दिलाता है और आपके बैंक बैलेंस को बढ़ाता है, आइए जानते हैं। बताइए पंडित जी।
देखो, जिन लोगों का अपना मकान नहीं बन पा रहा है, सही में बड़ा दुख है। और बचपन में तो मैं भी जब विंध्याचल जाता था ना, तो पहाड़ों पे वहाँ पत्थर बिखरे रहते हैं, छोटे-छोटे पत्थरों को जोड़ करके मकान बनाता था। वहाँ के बारे में कहावत है कि पहाड़ पे जो मकान बनाता है उसका खुद का मकान हो जाता है। तो जब हम बचपन में माताजी के साथ, अपने पिताजी के साथ जाते थे, छोटे थे, दस साल के थे, तो माताजी पिताजी जब घर बनाते थे तो हम लोग भी घर बनाते थे। और घर बनाने के बाद जब चलते थे रास्ते में तो ये चर्चा बहुत होती थी, मैंने दो मंजिल का बना दिया, मैंने तीन मंजिल का बना दिया, ये बड़ी बात होती थी। और कोई कोई तो ऐसे लोग भी जाते थे जो दूसरे का बना हुआ घर जो है खटाखट तोड़ करके अपना घर बना देते थे। उन लोगों की बड़ी निंदा होता है, तुमने दूसरे का घर तोड़ के घर बनाया है, तुम्हारा घर नहीं बनेगा। तो विंध्याचल पहाड़ पे आज भी परंपरा है, आप देखिए ना, वहाँ जब भी आप देखिएगा विंध्याचल पर्वत पर दस बीस लोग घर बनाते हुए आपको ज़रूर मिल जाएंगे। और मैं विश्वास के साथ कह सकता हूँ भैया, मैं तो स्वयं की गारंटी लेता हूँ कि मैंने घर बचपन में बनाया है, तो मेरे तो जहाँ भी मैं गया, चाहे मैं विंध्याचल में गया, चाहे मैं दिल्ली में आया, जहाँ भी घर गया वहाँ घर बिना मेहनत के हो गया। आप लोग भी विंध्याचल जाइएगा और एक बार पहाड़ पर मेरे कहने से ये पागलपन जरूर करिएगा, घर जरूर बनाइएगा, जरूर विंध्यवासिनी आपको भी अच्छा घर देंगी। जिन लोगों का अपना मकान नहीं बन पा रहा है उनको माँ गृहलक्ष्मी की पूजा करनी चाहिए। गृहलक्ष्मी की पूजा से माँ लक्ष्मी की विशेष कृपा प्राप्त होती है। आप काफ़ी समय से किराए मकान में रह रहे हो तो गृहलक्ष्मी की उपासना करिए और सुख समृद्धि और संपत्ति की प्राप्ति होगी। जिन लोगों का निर्माण कार्य अधूरा छूटा हुआ है, उसमें कई तरह की रुकावटें आ रही हैं, उनको भी इनकी पूजा से लाभ मिलता है। गृहलक्ष्मी का मंत्र है ओम गृहलक्ष्मी नमः, ओम योग लक्ष्मी नमः। श्री सूक्त का पाठ इसमें बड़ा फायदेमंद है। घी का दिया जलाकर श्री सूक्त के सोलह मंत्रों का सोलह बार सुबह शाम पाठ करिए। माँ विंध्यवासिनी का चित्र लगाकर घी का दिया जला करके उनकी उपासना करिए और एक बार विंध्यवासिनी जा करके पहाड़ पर घर बनाइए, देखिए कैसे जल्दी से आपका घर बनता है। जय माँ विंध्यवासिनी।